हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू मनस्वी एक्जाम सोलूशन्स फ्रेंट्सी वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए हैं जो एच्टैट या नेट जैसे एक्जाम की तयारी कर रहे हैं इस वीडियो में आप 2018 में जो एच्टैट का एक्जाम हुआ था PGT Geography का उसमें कैसे Question पूछे गए थे ये देख सकते हैं इसमें 91 से और 150 तक 60 Question है वो जेग्रफी के पूछे गए थे इससे पहले इस एक्जाम में जो Child Development and Pedagogy से Question पूछे गए थे उनकी वीडियो में अप्लोड कर चुकी हूँ अगर आप देखना चाहे तो उन्हें भी देख सकते हैं ये वीडियो जोग्रफी के जो स्टूडेंट है एच्टैट या नेट की तयारी कर रहे हैं उनके लिए helpful है ये fourth part है जो कि जोग्रफी के questions से related है question number 91 है मासागरिय धाराओं की उत्पत्ती करने वाले परमुख कारक हैं तो इन में से ए, बै, और से ये तीनों सही है मासागरिय धाराओं की उत्पत्ती करने वाले कारक है ग्रिये पवने मासागरिये जल के तापमान में अंतर मासागर्य जल की लवनता में अंतर इन सभी कारकों केकार मासागर्य धाराएं उत्पन होती है इसका correct answer हो गया first मैं जो ये answer बता रही हूँ ये official answer की के according है इसमें next question है यूरोप में पलिस्टोसीन हीम्यूग को सही काल करम में विवस्थित कीजिए तथा नीचे दिये गए code का उपयोग करते हुए सही उत्तर का chain कीजिए तो इसमें जो सही करम है वो है मिंडेल नहीं सबसे पहले होगा इसमें गूंज उसके बाद मिंडेल नेक्स्ट होगा रिस उसके बाद वुर्म ये question net के exam में भी पूछा जा चुका है इन में से mostly question ऐसे है जो कि net के exam में भी पूछे जाते हैं इसलिए ये video net के exam की तयारी करे students के लिए भी helpful है next है निमलिकित में से कौन सुमेलित नहीं है एक तरफ भुआ करती दी हुई है और दूसरी तरफ उनको बनाने वाले कारक दिये हुए है तो अंदी गाटी ये काश्ट स्थला करती है जो कि भूमिगत जल से बनती है ये सही है पैडिमेंट ये जलिये रेगिस्तानी स्थला करती है अंडो की टोकरी ये जो स्थला करती है ये ग्लैशियर या हिम्नद से बनती है तो ये तीनों सही है जो ये चोता है राश मूटों ने ये वायूडू से बनती है ये गलत दिया हुआ है तो इसका जो अंसर है वो क्या हो गया फोर्थ क्योंकि इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है ये पुछा हुआ था नेस्ट कोशचेन निमलिकित कत्नों का परिक्षन कीजिए तो इन में से कौन से सही है ये बताना है तो इसमें से ए, बै और साय तीनों ही सही दिये हुए है मुख्य, मद्य, कटान, महान, हिमाले को लगू, हिमाले से अलग करती है मुख्य सिमान्त ब्रंश लगू हिमाले को शिवालिक से अलग करती है और महान सिमान्त ब्रंश अरावलिको विंद्यसन से system से अलग करता है नेक्स्ट कुश्चन है एक पुनर्यूवित स्थ्ला करती के लक्शन है तो उसके जो लक्शन होते हैं निक पॉइंट अधिकर्तित विसर्प और घाटी में घाटी बनती है तो ए, बे और सह ये इसका सही अंसर है तो इसका correct अंसर ए, बे सह किसमें थर्ड में ये इसका सही अंसर हो जाएगा नेक्स्ट है भारतिय मोसम मांचितर पर निमलीखित में से कौन सी मोसमी दशाय नहीं दर्शाय जाती है तो उसमें समताप रेखाय नहीं दर्शाय जाती है वागे समदाब रेखाय आकास की दशाय और पवन की दिशाय ये सभी दर्शाय जाते है इसमें है गैस यह परीकल्पना गुर्थवा करशन के नियम पर आधारित है इसके बाद प्रारंबिक आध्विपदार्थ शब्द कांट द्वारा दिया गया था ये भी सही है इसमें जो स है ये गलत दिया हुआ है बाकी जो दे है ये भी सही है कांट का कहना था मुझे पदार्थ दो मैं दिखाऊंगा कि उससे विशु कैसे बनता है तो इसमें ए, बै और दै सही है तो इसका जो अंसर होगा वो होगया थर्ड नेक्स्ट कोस्चेन है इसमें एक तरफ सेक्टर दिये हुए हैं और आर्थिक किरिया कलाप दिये हुए हैं कौन से सेक्टर में कौन से आर्थिक किरिया कलाप आते हैं तो जो प्राथमिक सेक्टर है प्राइमरी सेक्टर उसमें आते हैं किर्शी और खनन जो सेकेंडरी या दि गुलत दिया हुआ है तो कौन सा सुमेलित नहीं है फोर्थ सुमेलित नहीं है नेक्सक्थ नहीं है नेजिक्स कोच्चन है और अदिक्तर परवासी होते वह छोटी दूरह तक अंचरें थे है और ग्रामीन लोगों की तुलना में नगरिय लोगों में परवास की भावना कम होती है तो इसका जो correct answer हो गया फर्स्ट नेक्स्ट कोस्चिन है भारतिय मिटियों के बारे में निमलिकित कतनों का परिक्षन कीजिए कि इन में से कौन से कतन है वो सही है इसमें रेगर्ड मिट्टी दक्कन लावा से निर्मित है ये सही है बंगर्ड मिट्यों की तुला में खादर मिट्टियां अधिक मर्ती का युक्त है ये भी सही है और लेटेराइट मिट्टियां लोहो एवं ऐ ये भी सही है इसमें ए बै और से सही है नेक्स कोस्टिन है जिन गर्ना 2011 के अनुसार राज्यों या केंदर शाषित परदेशों का कौन सा यूगम जन जाती है जन संख्या कुल जन संख्या का सरवादिक परतिशत रखता है तो वो है लक्ष दीप तथा मिजोरम सैकिंड इसका सही अंसर है नेक्स कोस्टिन है क्रिस्टैलर का केंदरिय सथल सिधांत निमली कित में से कौन से दो नियमों पर आधारित है तो वो दो नियम है वस्तूओं का परिसर और वस्तूओं की देहिरी रेंज ओफ गूड्स एंड थ्रेशोल्ड इसका जो क्रेक्ट अंसर है वो हो कूट मैटूर और कोरापूट नेक्स्ट है भारत में रेलवे का परती एक हजार वर्ग किलोमीटर छेतर में गंताव सरवाधिक है ये है पंजाब एवं पस्चिम बंगाल में नेक्स्ट है ओसाका जापान का मांचेस्टर कहलाता है यह जापान के कौन से ओध्योगिक पर देश में अवस्थित है तो ये किनकी में स्थित है नेक्स्ट है निमलिकित में से भारत की कौन से सतला करती एक एसकार्पमिंट का उधारन है तो ये है पस्चिमी घाट नेक्स्ट कोश्चन है ताप ये विलोमता होती है जब श्यान्त एवं लंबी शीतकालीन रात हो हीमा अच्छादित धरातल हो तता आकास स्वच्छ हो एवं परतिचक्रवातिय दशाई हो ए बैस है इसका सही अंसर है नेक्स्ट है वायुदाब पेटियों का विशूवत रेखा से धुर्वों की और सही करम चुने तो इसमें है जो करेक्ट होगा वोगा विशूवतिय निम्न व वायुदाब पेटी उप धुर्वी है निम्न वायुदाब पेटी और धुर्वी है उच्छ वायुदाब पेटी ये कोस्टिन भी नेट के एक्जाम में पूछा जा चुका है नेक्स्ट कोस्टिन निम्न लिखित को लवंता के बढ़ते करमें विवस्थित करें तो इसमें तो इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा दै बै ऐसे थर्ड इसका करेक्ट अंसर है नेक्स्ट है एक कथनात्मक मापनी 2 cm एकवल है 1 km के तो निरुपक भिन या परदर्शक भिन आर एफ क्या होगा तो यह होगा 1 रेशो 50,000 नेक्स्ट निमलिकित में से कौन सा सुमेलित नहीं है तो इसमें से जो फोर्थ है यह सुमेलित नहीं है बाकि उशन आदर सदाबाहरवन यह मिलते हैं पस्चिमी घाट में उशन शुष्क सदाबाहरवन यह मिलते हैं तर्टिय तमिल नाडू में समसितोशन आदर वनस्पतिय मिलते हैं नीलगी रिवय अनामलाई की पहाड़ियों पर नेक्स्ट कोश्चेन वितरन मानचित्रों के संबंद में निम्लिकित में से कौन सा कथन ऐसत्य है तो इसमें जो फोर्थ है ये ऐसत्य है फर्स्ट सेकिंड और थर्ड ये सत्य है कोरोशीमेटिक विधी को परतिक विधी भी कहा जाता है कोरोशीमेटिक मानचित्रों को रंगारेक मानचित्र भी कहा जाता है और जनसंख्या घंतो वर्ण परतिकी विधी द्वारा दर्शाय जा सकता है नेक्स्ट भूमद्य सागरी किर्शी की निमलिकित विशेस्ताओं का परिक्षन करें तो इसमें से ए बैसे और युद्धे ये चारो ही भूमद्य सागरी किर्शी की विशेस्ताओं होती है ये उच्छ विशेस्शी करत वानिजी की किर्शी का परतेनी धितू करती है अन्य तथा सब्जी उपजाई जाती है इसमें और सीमित पशुपालन होता है और विटी कल्चर ये सबी इसकी विशेस्ताएं है नेक्स्ट है कौन सी सम्म वर्षा रेखा भारत को चावल एवं गेहूं के परमुक उत्पादक छेतरों को बाठती है तो वो है सो सेंटीमेटर की वर्षा रेखा नेक्स्ट है वेबर की ओद्योगिक अवस्तिति सिदान्त के अनुसार किसी पदार्थ या उत्पाद की समान पर इवहन मुल्य रेखा कहलाती है ये कहलाती है आइसो टिम नेक्स्ट कोश्चेन है निमली की तोसु में लित करे तथा नीचे दिये गए कोड का पर्योग करते हुए सयुत्ता का चैन करे अवधारना दी हुए है और उनके परतिपादक दिये हुए है तो जो अमलेंड की अवधारना है ये दी है आंद्रे एलिक्स ने नगरिय उपान्त की टी ऐल समिथ ने दी है सननगर की पैटरिक गिडिज ने दी है और मेगालो पोलिस की जीन गोटमैन ने दी है नेक्स्ट है थांपसन और नोटेस्टीन के जनंके संकर्मन से धानत के अनुसान निमलकित में से कुन सी अवस्था सुमेलित नहीं है तो इसमें से जो थर्ड अवस्था है वो सुमेलित नहीं है बागी जो फर्स्ट अवस्था है उसमें उच्च जनमदर और उच्च गटती हुई और फोर्थ अवस्ता में जनमदर कम, मिर्ट्यूदर कम, यह सभी सही दिये हुए हैं, जो थर्ड अवस्ता है वो सही नहीं दिये हुई है, नेक्स्ट कोश्चिन है, विसु का सबसे लंबा तता सबसे बड़ा सडक नेटवर्क किस देश में है, तो यह है सयुक् अमेरिका में, नेक्स्ट है, वान्थ्यूनिन के किर्शी भूमी उप्योग सिधान्त के अनुसार किसान त्री सतरिये खेत पर नाली पालन करते थे, यह करते थे मेखला 5 में या जोन 5 में, नेक्स्ट है, बूस्त हैतिक उपगरों के बारे में निमलिकित कतनों का परिक्षन कीजिए, जियो स्टेशनरी सेटलाइट के बारे में, इन्हें लगबग 36,000 किलोमीटर की तुंगता या उचाई पर स्थापित किया जाता है, यह सही है, पिर्थवी की गूर्णन दिशा के समान दिशा में परिकर्मन करते हैं, इनका कोण ये वेग पिर्थवी के समान होता है, और एक उपग्रे पिर्थवी के आदे भाग को धक सकता है, ये चारो ही कतन सही दिये हुए है, नेक्स्ट है, निमलिकित में से कौन सा एक परवाल वले नहीं है, तो इसमें से जो फोर्थ है ग्रेट बेरियर, ये एक परवाल वले या एटाल नहीं है, नेक्स्ट है, य ये कहलाता है समनत वलन नेक्स्ट है मानचित्रों में छेतरफल मापन हेतू कौन सा यंतर परयुक तो होता है तो ये होता है प्लैनी मीटर नेक्स्ट है उच्च वच्छ परदर्शन की निमलिकित वीदियों में से कौन सी एक मातरातमक वीदी नहीं है नेक्स्ट है उपरी समान गंतों वाले छेतर के नीचे 16 किलोमेटर मोटी ए समान गंतों की परत होती है समस्थिती के बारे में यह मत किसने व्यक्त किया यह मत व्यक्त किया था जोली ने नेक्स्ट है टार्नेडो के विकासे तो अवशक वयुमंडल ये दशाएं है तो इसके लिए ये जो तीन दशाएं दी हुए तीनों ही अवशक है निम्न तुंगता या उच्चाई पर उचनादर वयु की परत उच्च तुंगता पर शुषक वयु की परत लगबग 1000 मेटर उच्चाई पर विलोमता के साथ एक गहन शीत वाताग्र ये सभी कंडिशन होती है तब टार्नेडो का विकास होता है नेक्स्ट निम्ली कितमे से कौन सा परच्चेप चिली का एक आदर्श मांचितर बनाने हैं तो सरवादी को उप्युक्त है तो ये है आवशक्ततो है वो है आकडा उत्पाद व्याख्या तथा विशलेशन सूचना उत्पाद उप्योग करता डाटा प्रोडेक्ट इंटर्प्रेटेशन एंड अनालिसिज इन्फोर्मेशन प्रोडेक्स एंड यूजर्स ये सभी आवशक्ततो है अलिमेंट है नेस्ट है मानव भुगोल के अंतरगर्थ आचार परक या वैवाहरवादी परियावरन पदशिखर पर लाने वाले थे तो वो थे विलियम किर्क भारतिय जलवायू के कोपेन के वगी करन में एस जलवायू पाई जाती है ये पाई जाती है कोरोमंडल तट पर नेस्ट है एक गंटी के आकार का पिरामिड जो की संकिन आधार और शुंडाकार शिर्श युक्तु हो जन संख्या आयू लिंग परदर्शित करता है तो ये परदर्शित करता है जापान की नेस्ट है मानव परिस्थिती की मत्परस्थुत करने वाले थे ये थे एच एच बैरोज नेस्ट है भारत सरकार सी बैक थोर्ण की खेती को प्रोटसाइद कर रही है इस पोदे की क्या उप्योगिता है तो ये जो पोदे है ये मर्दा परदन को काबू करने तथा मर्द थभी करन को रोकने में सहयक है और इसकी पोशन की दर्ष्टी से उप्योगिता है तो ए और से सही है थर्ड इसका अंसर हो जाएगा नेस्ट है भारत के निमलिकित संग्रक्षित छेतरों पर विचार कीजिए तो ये छेतर दिये हुए इन में से कौन से भाग संग्रक्षित छेतर गोशित है तो वो है बांदिपूर, मानस या मनास और सुन्दरवन ये सभी भाग संग्रक्षित छेतर है ए, से और दे, ये इसका सही अंसर है नेक्स्ट कोश्चिन है जनकरना 2011 में भारत में नगरी करण की निमलिकित परवर्तियों का परिक्षन करें कूल जनसंख्या में नगरिय जनसंख्या 31.16 परतिशत थी ये सही है, सरवाधिक नगरी कर्थ राज्य गोवा है, ये भी सही है नगर ये जनसंक्या का सरवादिक से केंदरन महाराष्ट में हैं ये भी सही है ये बैसे सही है तो इसका करेक्ट अंसर हो गया सेकिंड आप देख सकते हैं ये किना टाइम कंजूमिंग पेपर है एक ही कोश्चन में दो दो तीन तीन कोश्चन है वो पुछे हुए है नेक्स्ट है गहरे उदगम केंदरवाले भुकंप अनुपस्थित पाये जाते हैं तो ये पाये जाते हैं रुपांतित ब्रहंश एवं अपसारी सीमाउं दोनों के सहारे नेक्स्ट कोश्चन है नूई आर देते एक लाक्षनिक विशेस्ता है तो ये विशेस्ता है माउंट पिली जो अलमुखी की नेक्स्ट है निमलिकित में से कौन सा एक बलाग परवत का उधारन नहीं है तो जो काकेश है ये बलाग परवत का उधारन नहीं है बागी ब्लैक फोरेस्ट वोस जेस और शियरा निवादा ये सबी ब्लॉक परवत के उधारन है किस विग्यानिक भूआ करती विग्यानिक का कथन है ने तो आदी का पता है ने अंत का भविश्य ये मोस्ट इंपोर्टेंट कथन है क्योंकि ये स्टेटमेंट है ये नेट के एकजाम में भी कई बार कुछी जा चुकी है तो ये है जेम्स हटन का कथन नेस्ट है एक इंचिया चोथाई डिग्री स्टलाकर्तिक शीट की निमलिकित में से सही सूचक संख्या है इसका करेक्ट अंसर है थर्ड नेस्ट है एक क्लाइमोग्राफ में यदि आदर बलब तापमान 15 डिग्री संटी गेट से अधिक एवं सापेचिक आदर ता 40 डिग्री से कम है तो यह परदर्शित करता है ये शो करता है स्कोर्चिंग जलवायू को नेक्स्ट है इसमें दो सूची दी हुई है जिनको की आपस में मिलाना है ये एक तरफ मंडल दिये हुए है दूसरी तरफ परिगटिना दी हुई है तो जो आयन मंडल है आयन मंडल में क्या होती है रेडियो तरंगे परावर्तित होती है ये सैकेंड के साथ मिलाएंगी समत बोब मंडल है इसमें नोर्मल लेप्स रेट होती है सामाने ताप पतंदर और जो मध्य मंडल है इसमें निशादिप्त मेग पाए जाते हैं नेक्स्ट निमलिकित में से कौन सा GIS सोफ्टवेर भारतिय अंतरिक्ष विभाग द्वारा विक्सित नहीं किया गया है इसमें से जो इलविस है वो भारतिय अंतरिक्ष विभाग द्वारा विक्सित नहीं किया गया है जियो, स्मार्ट और स्पेस ये सबी विक्सित किये हैं नेक्स्ट है भारत में निमलिकित उद्योगों में से कौन सा उद्योग पानी का सरवादी उपभोगता है तो ये है तापिय उर्जा, थर्मल पावर समकाल रेखाएं परदर्शित करती है समकाल रेखाएं किसी भोगोलिक छेतर में दिये गए बिंदू से समान समय में पहुचने वाले सथानों को मिलाने वाले रेखाएं होती है थर्ड इसका करेक्ट अंसर है नेक्स्ट है मारा कीबो जील तथा औरी निको बेसिन में तवपून कुरूड तेल या कच्चा तेल उतपादक छेतर है ये है वैने जुएला के नेक्स्ट है जन्गरना 2001 की तुलना में जन्गरना 2011 में जीरो से छे आयू समू में योन उतपात में सरवादी कमी हुई ये हुई है जमू कश्मीर में नेक्स्ट है जब काहीरा 30 डिगरी पूर्वी देशांतर में समय दो फैर के 12 बजे हैं तो लंदन में समय होगा उस टाइम लंदन में सुभह के 10 बजे होंगे इसका करेक्ट अंसर है सेकिंड नेक्स्ट है मानव विकास सूच कांक रिपोर्ट 2018 में भारत का स्थान था इसमें भारत का स्थान था 130 वा नेक्स्ट है भारत में किर्शी जलवायू प्रादेशी करन प्रदेशों के प्रात्मिक उदेश्य है इनके उदेशे हैं किर्शी गत उत्पादों को सुधारना और अधिक ग्रामिन रोजगार उत्पन करना ए और से तो इसका क्रेक्ट अंसर हो गया थर्ड I hope ये वीडियो आपके लिए helpful होगी अगर आप H.T.C.T.Net या किसी competition exam की तयारी करें हैं या फिर B.A.D. या J.B.T. के student हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए थैंक्स फॉर वाचिंग माई वीडियो